हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अंजली स्वागत है आप सभी का हमारे चानल नेक्स नाइन निउस में और आज के इस प्रोग्राम में मैं आप सभी से एक ऐसी स्टोरी यहाँ पर शेयर करूंगे एक ऐसी अधाकारा की स्टोरी जो फिलहाल बॉलिवट की दुनिया से गुम नाम है जी हा दोस्तो बॉलिवट की दुनिया जहाँ पर एक रात में ही आपको चकाचौंत की दुनिया दिखा सकती है तो वहीं पर दो दिन फिल्में अगर फ्लॉप हो जाएं तो आपको अर्शिसेव फर्ष पर ले आती है जी हाँ दोस्तों जहाँ पर हम देखते हैं नहीं रहती है और आज के इस वीडियो में हम ऐसी अधाकारा की बात कर रहे हैं जिनोंने नब्बे की दिशक में महीश बट की फिल्म आशिकी से नाम कमाया था जी हां दोस्तों इस प्रोग्राम में बात कर रहे हैं अनुअगरवाल की जिन्दगी की हाला की उन्होंने आशिकी में काम किया महसे किल साल की उम्र में उन्होंने जो फेम पाया वो सर्फ रातो रात पाया और यहां पर लेकिन जब उन्होंने दूसरे फिल्मों में अपना हाथ असमाया तो उनको दूसरे फिल्मों से कुछ जादा यहां पर वैल्यूम नहीं मिली नहीं उनको इतना fame मिला और वो फिर से बन गई एक flop actress यहां पर अनुवागरवाल ने कई तरह के के profession से यहां पर choose किये वो योगा भी सिखाती हुई नजराई बच्चों को लेकिन बॉलिवुट की दुनिया से उन्होंने अलविदा कह दिया वही पर दूसरी तरफ वो शाया तो वहाला कि अपनी याददाश तक हो चुगी थी उनका निचला हिसा परलाइस हो गया था और करीब 11 दिन तक वो कोमा में रही थी तो वही पर इनकी दर्द भरी जिंदगी का एक ऐसा राज है और इनकी दर्द भरी जिंदगी के जो जुड़े किस से हैं और जाते हैं और कुछ एक या दो फल्म करने के बाद ही फ्लॉप हो जाते हैं हमारे बॉलिवुड में स्टार्डम पाना हुनर के साथ साथ किस्मत पर भी निर्भर करता है इस इंडस्ट्री में जहां एक फल्म चल जाए तो रातो रात स्टार बन जाता है तो वहीं अगर लग जाने में काफी फेमस हुई थी आपको बता दें कि बीते कल में जिनकी काम्याबी के चर्चे थे पर आज कभी कबार ही उनकी बात कहीं होती है अब तो जैसे लोग उनको भूल ही गए हैं लेकिन उनके सूपर हिट गाने तो लोगों के दल पर आज भी रास करते हैं फिल्म आशकी का हर गीत चाहे वो मैं दुनिया भुला दूंगा तेरी चाहत में हो या धीरे धीरे से मेरी जिन्दगी में आना हूँ उसके आशकी में ही लिखे गए इस पहली है फिल्म ने उसे स्टार्डम का ताज पहना दिया और वो स्टार से सूपर स्टार बन गए दर्शकु ने आशकी से इतनी घहरी आशकी की कि उसकी था आज भी कई दिलों में देखने को मलती है इसके गाने और अदाकारा दोनों खूब सफल हुए सफलता के बाद जब ये अपने फिल्ट में आगे बढ़ी तो इसमें ना पहले वाली बात रही ना किसी को उससे पहले की तरह आ रातो रात स्टार बन जाता है तो वहीं अगर लगातार एक के बाद दो से तीन फ्लॉप चली जाएं तो आपका अर्श से फर्ष पर आ जाते हैं यहां हम बात कर रहे हैं नब्बे के दशक में आई आशी की फिल्म की उस अदाकारा की जो रातो रात स्टार बन गे लेकिन अब इस अदाकारा के चर्ची दूर दूर तक सुनने को नहीं मिलते हैं आखर ग्लामर छोड़ कर कहां गुम है अन्नु अगरवाल एक समय था जब लोगों के जुबां पर सिर्फ अन्नु अगरवाल का नाम होता था और सभी लोग इनकी फिल्म शुकाय के गीतों को दिवा अंग लोटा दिया और उस हाथ से के बाद जब वो उससे उभर कर लोटी तो कुछ और ही होकर वहीं आनु जिन से तक्री बंदो दशक पहले हम मिले थे वाया महिश भट फल्म आशिकी में आनु अभी नीत आशिकी के गानों की लोग प्रेता के चर्चे आज दोश दशक ब रही फिल्मी पाचियों में नजराते रहते हैं लेकिन अनु कहीं नहीं दिखती आपको बता दें कि अनु का जन्म 11 जन्वरी 1969 को दिल्ले में हुआ था उन्होंने मॉडलिंग से अपने करियर की शुरुआत की थी और 1990 में महिश भट ने अपनी संगीत में फल्म आशिकी मे पहला ब्रेक दिया ये महज 11 साल की उम्र में अभिने के शेत्र में कदम रखने वाली अनु अपने भैतरीन अभिने और मासूम चहरे के बूते दर्श्रिकों की पसंदीद अदकारों में शुमार हो गी लेकिन उनका स्टार्डम का ग्राफ आगे मिली फल्मों में बढ़ने कब परदे पर आई और कब चली गई पता ही नहीं चला हंदे फल्मों किया सफलता के बीच उन्होंने एक तमिल फल्म थिरूदा थिरूदा में काम किया और 1996 के बाद अनु किसी और फल्में नहीं दिखाई दी कुछ दिन वो एक टीवी वीजे भी रही और 1997 में वे योगा क दाश्ट को प्रभावत किया उन्हें चलने फिरने में अक्सक्षम किया कर दिया उन्हों 30 दन के कोमा के बाद वह होश में आई तो खुद को नहीं अपनी भाशा भी भूल चुकी थी शरीर का निचला हिस्सा पैरलाइजड था और लंबे उपचार और प्रबल जीजी और वहां मुंबे में अकेली रहती हैं और बच्चों को योगा सिखाती हैं और खुद के सवालों के जवाब तनाश्टे हुए एक कदाब लिख रही है जो अब पूरी हो चुकी है परदे से उनकी विरक्ती की वहट अउसकी चका चौंद के पीछे का स्याह अंधेरा है और में दुनिया से भी उनकी खोश खबर लेने वाला कोई नहीं आज अगर आप उन्हें देखेंगे तो शायद पहचान भी नहीं पाएंगे उन्होंने अपने शोशल अकाउंट पर एक फोटो भी शेयर किये थे पर शोशल अकाउंट पर कम ही एक्टिव रहती हैं आनुमंग मुश्किल से हांसल किया है अब उसमें किसी का दखल नहीं चाहती नहीं कोई पुराना जिक्र ही उन्हें अब जरूरी लगता है बस वो अपना एक सुखी जीवन शांती से जीना चाहती हैं और किसी से किसी प्रकार का तालमेल नहीं रखना चाहती दोस्तों आपने देखा कि किस तरह बॉलेवच की दुनिया जितनी चका चौंध दिखती है वाकई में उतनी होती नहीं है जहां अगर आप फेम के उस पे चड़ गए तो आप खुश ही खुश है लेकिन अगर आप एक के बाद एक नीचे सीडियां उतरते गए तो तब ही आपका फ्लॉप होना तो तैही है और लोग आपको मिंटो में भूल जाये करेंगे और वही पर जैसे अनुगरवाल ने आशिकी को लेकर आज तक उनका नाम जाना जाता है आज तक उनके गानों को लोग आज तक सहराना देते हैं कि किस तरह आशिकी के मूवी को फैंस ने खूब प्यार दिया था और अनुगरवाल को भी खूब प्यार दिया था लेकिन जहां पर उनकी दो तिन फिल में फ्लॉप हुई वो अचानक से गाय भी हो गई लोगों ने उनको फेम देना ही बंद कर दिया और वही पर रातो रात फर से फ्लॉप हो गई तो आपको अनु झाल